आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Exam365Junction में। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। आज का जो हमारा वीडियो है वो भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित है। तो भारतीय अर्थव्यवस्था के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। यह लगभग 750 प्लस क्वेश्चंस हैं जो कि आगामी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं और पिछली परीक्षाओं में पूछे भी जा चुके हैं। सारे तो नहीं, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वो इम्पॉर्टेंट है और पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। तो जितने ये लगभग कितने साढ़े सात सौ प्लस प्रश्न है, आपको दो वीडियो के माध्यम से ये सारे उपलब्ध कराए जाएंगे। ये पहला वीडियो है हमारा। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, केंद्रीय करों में राज्यों को कितने प्रतिशत हिस्सेदारी पर कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दी है? सही ऑप्शन है इसका, सही उत्तर जो है वो 29% है। अगला प्रश्न है, विक्रेता बाजार क्या होता है? ऐसा बाजार जहां मांग की अपेक्षा पूर्ति कम होती है, वहां उस तरह के बाजार को क्या कहते हैं? विक्रेता बाजार कहते हैं। अगला प्रश्न है, अंकटाड, अंकटाड 9 का आयोजन कहाँ किया गया था? मिडरैंड, दक्षिण अफ्रीका में। मिडरैंड कहाँ स्थित है? दक्षिण अफ्रीका में। अगला प्रश्न है, योजना में कोर सेक्टर का क्या तात्पर्य है? चयनित आधार, आधारभूत उद्योगों को ही क्या कहते हैं? कोर सेक्टर। जो बेसिक आपके उद्योग होते हैं उन्हें कोर सेक्टर कहते हैं। अगला प्रश्न, भारत में सकल घरेलू बचतों में किस क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक है? घरेलू क्षेत्र का। अगला प्रश्न है, इंडिया is for sale नामक पुस्तक किसने लिखी है? इंडिया is for sale नामक पुस्तक किसने लिखी है? चित्रा मुदगल ने। किसने लिखी है? चित्रा, चित्रा सुब्रमण्यम ने। इंडिया is for sale पुस्तक किसने लिखी है? चित्रा सुब्रमण्यम ने। अगला प्रश्न है, दक्षेस की स्थापना कब हुई थी? 1985 में। स्वामीनाथन समिति किस क्षेत्र से संबंधित है? ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। स्वामीनाथन समिति किस क्षेत्र से संबंधित है? जनसंख्या नीति से। यह समिति कब गठित हुई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में। अगला प्रश्न है, भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण Bank I R B I आईडीबीआई है। आईआरबीआई की स्थापना कब हुई? 20 मार्च 1985 को। अगला प्रश्न, भारत में सर्वाधिक कम आय वाला राज्य कौन सा है? बिहार है। अगला प्रश्न, प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई? कृषि एवं सिंचाई को। अगला प्रश्न, भारत का सबसे पहला Bank कौन सा था? Bank of Hindustan. अगला प्रश्न है, किस समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी? राज्य समिति ने। अगला प्रश्न है, क्या योजना आयोग सांविधिक आयोग है? नहीं। अगला प्रश्न है, समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम आईआरडीपी किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में। अगला प्रश्न, आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? समवर्ती सूची का है। अगला प्रश्न है, कपाट council for advancement of people's action and rural technology कपाट का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? 1988 में। सेबी की स्थापना कब हुई थी? 1988 में। आगे बढ़ने से पहले जो भी मित्र हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं, हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे आपको इसी की तरह महत्वपूर्ण वीडियो प्राप्त होते रहें। हमारे चैनल के माध्यम से आपको डेली के करंट अफेयर्स रोज़ सुबह, प्रतिदिन सुबह उपलब्ध कराए जाते हैं, वो आपको मिल सके। साइंस की विधिवत क्लास चल रही है, वो आपको मिल सके। रीजनिंग की आगे फ्यूचर में क्लास चलेगी, लॉकडाउन की वजह से थोड़ा देरी हो गई है। और बाकी जीके जीएस से संबंधित सारी चीज़ें और लेटेस्ट अपडेट जो है वो प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित वो सब आपको उपलब्ध कराई जाती है। ये सारी चीज़ें आपको समय समय पर लेटेस्ट जानकारी जो है आपको मिलती रहे, उसके लिए आप हमारे चैनल से जुड़े और अपनी तैयारी को बेहतर बनाएं। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, ग्रेशम का नियम किससे संबंधित है? मुद्रा के प्रचलन से। अगला प्रश्न, निक्की क्या है? निक्की जो है वो टोक्यो का स्टॉक एक्सचेंज है। अगला प्रश्न, भारतीय निर्यात आयात Bank की स्थापना कब की गई? एग्जिम Bank की स्थापना जो है वो एक जनवरी उन्नीस सौ बयासी को की गई है। अगला प्रश्न है, आर्बिट्रेज का क्या अभिप्राय है? आर्बिट्रेज का जो अभिप्राय है, स्वतंत्र विदेशी मुद्रा बाजार में कम मूल्य पर क्रय की गई मुद्रा की अन्यत्र ऊंचे मूल्य पर बेचने की क्रिया को क्या कहते हैं? आर्बिट्रेज।
अगला प्रश्न है, बी एन युगंधर समिति किस क्षेत्र से संबंधित है? राष्ट्रीय सामाजिक सहायता योजना से। अगला प्रश्न है, बी एन युगान प्रत्येक पूर्ति अपनी मांग स्वयं पैदा करती है, यह नियम किसने प्रतिपादित किया था? जे बी से ने। किसने? जे बी से ने। अगला प्रश्न है, उत्पादन की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा चाय उत्पादक देश कौन सा है? उत्पादन की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा चाय उत्पादक देश जो है वो भारत है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पंचानवे में। भारत में शेयर बाजारों के लिए मुख्य नियंत्रक का कार्य कौन सा संगठन करता है? सेबी है, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड। अगला प्रश्न है, भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? विकासशील है। भारत की राष्ट्रीय आय किसके द्वारा अनुमानित होती है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। अगला प्रश्न है, केंद्र व राज्य के बीच वित्तीय विवादों के निपटारे हेतु मुख्य एजेंसी कौन सी है? वित्त आयोग है। अगला प्रश्न, भारतीय रिजर्व Bank के गवर्नर कौन है? ये करंट का क्वेश्चन है, अभी शशिकांत दास है, शशिकांत दास है। अगला प्रश्न है, मुद्रा के अवमूल्यन का क्या अर्थ है? अन्य मुद्राओं की तुलना में देशी मुद्रा के मूल्य में कमी। कुछ करंट के क्वेश्चन हैं जो कि अब अपडेट हो चुके हैं, उसे मैं आपको इसमें करेक्ट करा दूंगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ है? हैदराबाद में स्थित है। बंद अर्थव्यवस्था का क्या अर्थ है? आयात निर्यात की अनुपस्थिति। उद्योगों के तीव्र विकास का औद्योगिकीकरण की रणनीति मुख्य रूप से किस योजना का अंग है? द्वितीय योजना का। अगला प्रश्न है, इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर रिपोर्ट किस समिति द्वारा प्रस्तुत की गई? राकेश मोहन समिति द्वारा। अगला प्रश्न, ऐसा कोई भी कर जिसका उल्लेख भारतीय संविधान में नहीं है, लगाने एवं वसूल करने का अधिकार किसको है? केंद्र सरकार को। प्लास्टिक मनी क्या है? Credit card. Abid Hussain समिति का संबंध किससे है? लघु उद्योग से है। कस्तूरबा गांधी शिक्षा योजना किससे संबंधित है? बालिका शिक्षा से। अगला प्रश्न है, आर्यन मल्होत्रा समिति ने किस क्षेत्र से संबंधित सुधारों के लिए रिपोर्ट प्रस्तुत की थी? बीमा क्षेत्र से संबंधित है आर्यन मल्होत्रा समिति। अगला प्रश्न, भारत ने योजना आयोग का गठन कब किया था? 1950 में।
अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय आय की वृद्धि दर किस योजना में न्यूनतम रिकॉर्ड की गई? तृतीय योजना में। अगला प्रश्न, दूध के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? पहला स्थान है। विश्व Bank का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वाशिंगटन डीसी में है। अगला प्रश्न है, OPEC organisation of petroleum exporting countries का मुख्यालय कहाँ है? वियना में है। भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत दिया गया था? पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य प्रहरी माना जाता है विश्व व्यापार संगठन को। अगला प्रश्न, भारत के प्राचीनतम केंद्रीय श्रमिक संगठन AITUC को किस अन्य श्रमिक संगठन में विलय की योजना है? हिंदू मजदूर सभा। अगला प्रश्न है, the Indian Institute of Advance Study Bharat के किस शहर में स्थित है? शिमला में। अगला प्रश्न, केंद्र सरकार द्वारा घोषित योजना संगम योजना ने किस वर्ग के कल्याण पर ध्यान केंद्रित किया गया है? विकलांग वर्ग के। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में स्थित है, स्विट्जरलैंड। अगला प्रश्न, यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय कहाँ है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। अगला प्रश्न, मोटर कारों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध हिंदुस्तान मोटर्स लिमिटेड पर किस औद्योगिक घराने का आधिपत्य है? बिड़ला घराने का। हरा सोना किसे कहा जाता है? चाय को। कंपनी द्वारा लाभांश की घोषणा किस पर की जाती है? अभिदत्त पूंजी पर। भारत सरकार ने पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया था? 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को, चौदह बैंकों का। अगला प्रश्न है, भुगतान संतुलन को किस प्रकार परिभाषित किया जाता है? एक देश का शेष विश्व के साथ एक निश्चित समयावधि के दौरान किए जाने वाले मौद्रिक लेन देन का विवरण। अगला प्रश्न, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम किस योजना की विशिष्टता थी? पांचवी पंचवर्षीय योजना की। अगला है, भारत के किस राज्य में औसत वार्षिक आय न्यूनतम आंकी गई है? बिहार में। वित्त आयोग का मुख्य कार्य क्या है? केंद्रीय करों को राज्यों के भाग तथा केंद्र द्वारा राज्यों के दी जाने वाली वित्तीय सहायता के सिद्धांत निर्धारित करना वित्त आयोग का ये मुख्य कार्य है। अगला प्रश्न है, क्या भारतीय रिजर्व Bank एक रुपए के नोट छापता है? नहीं। बोकारो इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया था? सोवियत संघ के सहयोग से। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
हरित क्रांति का सर्वाधिक उत्पादन किस खाद्यान्न का हुआ? हरित क्रांति से किस खाद्यान्न का सर्वाधिक उत्पादन हुआ था? गेहूँ का। अगला प्रश्न है, भारत में विनिवेश आयोग की स्थापना कब की गई थी? अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में। अगला प्रश्न है, automotive research association of India कहाँ स्थित है? पुणे में। अगला प्रश्न है, नाफेड की स्थापना किस उद्देश्य की पूर्ति हेतु की गई है? कृषि उपजों के विपणन के लिए। अगला प्रश्न, पीली क्रांति येलो रेवोल्यूशन का संबंध है तिलहन से। ट्राइफेड की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ सतासी में। ट्राइफेड का फुल फॉर्म है tribal cooperative marketing development federation of India. ये फेडरेशन है, ये डी वी है, वी का डी है, फेडरेशन ऑफ इंडिया। निर्धनता निवारण को एक उद्देश्य के रूप में किस पंचवर्षीय योजना में आर्थिक आयोजन के उद्देश्यों में शामिल किया गया? पंचवर्ष, पांचवी पंचवर्षीय योजना में। अगला प्रश्न, भारतीय निर्यात आयात Bank की स्थापना कब की गई? एक जनवरी उन्नीस सौ बयासी को। अगला प्रश्न, स्वर्ण जयंती रोजगार योजना का संबंध किस क्षेत्र से है? नगरीय क्षेत्र से। भारत में सर्वाधिक रोजगार प्रदान करने वाला उद्योग है सूती वस्त्र उद्योग। ट्राइसेम क्या है? ग्रामीण युवकों को रोजगार हेतु प्रशिक्षित करने का कार्यक्रम ट्राइसेम। 1934 में लिखी गई पुस्तक प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया के लेखक कौन है? Sir M Visvesvaraya. Economic and social commission for Asia and Pacific का मुख्यालय कहाँ है? बैंकॉक में। भारत में विदेशी, भारत में विदेशी मुद्रा पर नियंत्रण किसका है? रिजर्व Bank ऑफ इंडिया का, आरबीआई का। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन में है। आईएमएफ का मुख्यालय जो है वो कहाँ है? वाशिंगटन में है। भारत में लीड Bank योजना कब प्रारंभ की गई? उन्नीस सौ उनहत्तर में। विश्व Bank की उदार ऋण प्रदान करने वाली खिड़की किसे कहा जाता है? अंतर्राष्ट्रीय विकास संगठन आईडीए को। जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह है नॉन सेवा को कहते हैं जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, ये मुंबई में स्थित है। पारादीप बंदरगाह से मुख्य रूप से किस अयस्क का लदान किया जाता है? लौह अयस्क का।
अगला प्रश्न, भारतीय रिजर्व Bank अधिनियम 1956 द्वारा किस नवीन व्यवस्था को लागू किया गया? न्यूनतम आरक्षित प्रणाली। राष्ट्रीय आय की वार्षिक वृद्धि पर दर किस योजना में न्यूनतम रिकॉर्ड की गई? तृतीय योजना में। भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण Bank की स्थापना किस वर्ष की गई? 1985 में, 20 मार्च 1985 को। देश की प्रथम depository the National Securities Depository Limited NSDL की स्थापना मुंबई में किस वर्ष की गई? 8 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को। अगला प्रश्न है, 1956 की औद्योगिक नीति में आ, बा एवं सा तीन वर्गों में उद्योगों को वर्गीकृत किया गया। कौन सा वर्ग सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र के लिए था? वर्ग सा। अगला प्रश्न है, आधारित संरचना वित्त कंपनी आईडीएफसी का मुख्यालय कहाँ है? चेन्नई में है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय महिला कोष की स्थापना किस योजना में की गई? आठवीं योजना में। अगला प्रश्न है, मत्स्य उत्पादन वृद्धि को किस क्रांति का नाम दिया जाता है? नीली क्रांति। अगला प्रश्न है, पंचवर्षीय योजना का अंतिम प्रारूप स्वीकार किया जाता है राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा। गुलाबी क्रांति से किसकी उत्पादन वृद्धि का आशय होता है? झींगा मछली उत्पादन। भारत का अनन्य आर्थिक क्षेत्र एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन भारत के समुद्र तट से कितनी दूर तक है? समुद्र के 200 नॉटिकल मील तक। समुद्र तट से 200 नॉटिकल मील तक। अगला प्रश्न, सार्वजनिक इक्विटी की सहायता से स्थापित किए जाने वाला देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? कोचीन में। योजना आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? मोंटेक सिंह अहलूवालिया। ये गलत क्वेश्चन, अब योजना आयोग ही नहीं रहा, पुराना क्वेश्चन है। अब योजना आयोग को नीति आयोग कर दिया गया है और नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं नरेंद्र मोदी और उपाध्यक्ष जो है वो राजीव कुमार हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास Bank की स्थापना किस समिति की सिफारिश के आधार पर की गई थी? शिवरामन समिति की। भारत में एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? वित्त मंत्री, वित्त मंत्रालय के सचिव के। अगला प्रश्न, New York New York stock exchange में सूचीबद्ध होने वाली पहली भारतीय कंपनी है आईसीआईसीआई।
अगला प्रश्न, किस वर्ष Andhra Bank, cooperative bank, New Bank of India, Oriental Bank of Commerce, Punjab एवं सिंध Bank और विजया Bank का राष्ट्रीयकरण हुआ? 15 अप्रैल 1980 को। श्रम विभाजन बाजार के आकार के द्वारा सीमित होता है, यह कथन किस अर्थशास्त्री का है? एडम स्मिथ का। विश्व Bank ने भारत को सामान्यतः किस अवधि की योजना के लिए ऋण उपलब्ध कराया है? दीर्घकालीन परियोजनाएँ। Unit Trust of India UTI की स्थापना कब हुई? उन्नीस में। रिजर्व Bank ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ? उन्नीस सौ उनचास में। किस पंचवर्षीय योजना में आत्मनिर्भरता का लक्ष्य रखा गया? चौथी पंचवर्षीय योजना में। किस पंचवर्षीय योजना को पूरी होने से एक वर्ष पूर्व ही समाप्त कर दिया गया था? पांचवी पंचवर्षीय योजना को। अगला प्रश्न, समन्वित ग्रामीण विकास योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में।
अगला प्रश्न है, समन्वित ग्रामीण विकास योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में। अगला प्रश्न है, व्यय सुधार आयोग के अध्यक्ष कौन है? के पी गीता कृष्णन है। आईडीबीआई का अध्यक्ष कौन है? आर एम माला, ये भी अपडेटेड है। जो भी अपडेटेड है, भारतीय भारत की जितनी भी संस्थाएँ हैं उनके सचिव कौन है, अध्यक्ष कौन है, उपाध्यक्ष कौन है, तो ये सारा हमको आपको हमारे वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा, जिसमें कौन क्या है करके या वीडियो होगा या 2020 में कौन क्या, तो ये हमारे चैनल पे उपलब्ध है। आप लोग जाके ये पूरा अपडेट, एकदम लेटेस्ट अपडेट 2020 का देख सकते हैं कि वर्तमान में कौन क्या है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय आय के आंकड़ों का संकलन भारत में किस संस्था द्वारा किया जाता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ द्वारा। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास Bank के अध्यक्ष कौन है? प्रकाश बख्शी हैं। अगला प्रश्न है, जब कुल राजस्व के समान ही कुल लागत होती है तब उस स्थिति को क्या कहते हैं? संतुलन स्तर बिंदु। क्या कहते हैं? संतुलन स्तर बिंदु। अगला है, डॉलेक्स किस स्टॉक एक्सचेंज का शेयर सूचक सूचकांक है? मुंबई का। पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता का नया नाम बंगाली रूपांतरण करके क्या कर दिया गया है? कोलकाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय वित्त निगम की स्थापना कब की गई थी? 1948 में। अगला प्रश्न है, वित्त प्रथम वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन में।
अगला प्रश्न है, सार्वजनिक क्षेत्र कहलाता है देश के आर्थिक क्रियाकलाप का वह भाग जो सरकार के कार्य क्षेत्र में आता है। अगला है, किस पंचवर्षीय योजना में भुगतान संतुलन का शुद्ध घाटा कितना था? पंच, प्रथम पंचवर्षीय योजना में। किस पंचवर्षीय योजना में भुगतान संतुलन का शुद्ध घाटा, थोड़ा करेक्शन है इसमें। अगला प्रश्न है, आठवीं पंचवर्षीय योजना में भुगतान संतुलन का शुद्ध घाटा कितना था? यहाँ पे मिनिमम होना चाहिए, शुद्ध घाटा सबसे कम था प्रथम पंचवर्षीय योजना में। आठवीं पंचवर्षीय योजना में भुगतान संतुलन का शुद्ध घाटा कितना था? 58.925 करोड़ रुपए। भारत में प्रथम मजदूर संघ अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस, जिसकी स्थापना 1920 में हुई थी, वर्तमान में इसके कुल श्रमिकों का कितने प्रतिशत भाग संबंधित है? 11.4%। मध्यकालिक उधार दर क्या है? वह दर जिस पर भारतीय औद्योगिक विकास Bank उधार देता है। भारत में औसतन एक डाकघर कितने वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को सेवा प्रदान करता है? 21.3 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को। देश में सड़क परिवहन संबंधी मांग की लगभग कितनी प्रतिशत आवश्यकता राष्ट्रीय राजमार्ग द्वारा पूरी की जाती है? 40%, 40%। इंदौर में मुख्यतया किसके लदान के लिए बड़े पत्तन बंदरगाह का निर्माण किया गया है? मुख्य रूप से कोयला के लदान के लिए। इंदौर जो है किससे संबंधित है? मुख्य रूप से कोयला के लदान से संबंधित है। अगला प्रश्न, भारत में प्रति हेक्टेयर कृषि मूल्य उत्पादकता में सर्वोच्च दो राज्य कौन से हैं? पंजाब तथा हरियाणा। अगला प्रश्न, भारत में औद्योगिक मूल्य सृजन किस राज्य में सर्वाधिक है? महाराष्ट्र में। भारत के किस पंचवर्षीय योजना में तीव्र औद्योगिक औद्योगिकीकरण पर सर्वप्रथम बल दिया गया? द्वितीय पंचवर्षीय योजना। भारत में निजी क्षेत्र में पहला बंदरगाह किस राज्य में स्थापित करने की सहमति हो गई है? पश्चिम बंगाल में। भारत का अनन्य आर्थिक क्षेत्र एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कितने वर्ग किलोमीटर तक विस्तृत है? भारत के समुद्र तट से 200 नॉटिकल मील तक कुल 24 लाख वर्ग किलोमीटर तक भारत का ई ई जोन है, E E Z zone, exclusive economic zone. अगला प्रश्न है, स्वतंत्र विदेशी बाजार में यदि किसी स्थान पर कोई मुद्रा कम मूल्य पर खरीदी जाए तथा तुरंत ही अन्यत्र किसी स्थान पर ऊंचे मूल्य पर बेच दी जाए तो इस क्रिया को क्या कहा जाता है? आर्बिट्रेज।
अगला प्रश्न, जी फिफ्टीन संगठन की सदस्य संख्या वर्तमान में कितनी है? उन्नीस सदस्य देश हैं वर्तमान में। कितने संगठन हैं, कितने सदस्य, कितने संगठन जो भी अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय संगठन हैं उसमें कितने सदस्य हैं, कहाँ पे मुख्यालय है, कब उसकी स्थापना हुई थी, ये सारी चीज़ें जो हैं आपको हमारे चैनल के माध्यम से एक वीडियो में दी जाएगी। तो आप हमारे चैनल से जुड़े और इस तो बिल्कुल लेटेस्ट जो भी अपडेट होंगी इसके वर्तमान में कौन अध्यक्ष है, कितने सदस्य हैं, ये सारी चीज़ें आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन के महासचिव कौन है? माइक मोर, ये गलत है, अभी क्रिस्टीना जॉर्जीवा है। कौन है? क्रिस्टीना जॉर्जीवा। अगला है, देश की पहली depository the National Securities Depository Limited की स्थापना कब की गई थी? आठ नवंबर उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ की गई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर को। नौवीं पंचवर्षीय योजना की समाप्ति कब थी? इकतीस मार्च 2002 को। न्यायपूर्ण वितरण और समानता के साथ विकास किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था? नौवीं पंचवर्षीय योजना का। राष्ट्रीय विकास परिषद एनडीसी का गठन कब किया गया? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। विश्व का सबसे बड़ी, विश्व की सबसे बड़ी अनुसंधान प्रणाली किस देश की है? भारत की। भारत का पहला निगमित बंदरगाह है एन्नौर। राष्ट्रीय आवास विकास Bank किसकी सहयोगी संस्था है? भारतीय रिजर्व Bank की। भारत में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 280। द्वीप विकास प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। भारत में हरित क्रांति किस मामले में सर्वाधिक सफल रही? गेहूं और चावल। अवमूल्यन शब्द का अर्थ है अन्य मुद्रा की तुलना में स्वदेशी मुद्रा के मूल्य को घटाना। विश्व के किस देश की सार्वजनिक वितरण प्रणाली सबसे बड़ी है? भारत की। भारत में सर्वाधिक रुग्णता वाला उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग। किस पंचवर्षीय योजना में आत्मनिर्भरता का लक्ष्य रखा गया? चौथी पंचवर्षीय योजना में। तंबाकू उत्पादन में विश्व का अग्रणी देश है चीन। विजन ऑफ साउंड किस ब्रांड के उत्पादनों की विज्ञापन पंक्ति है? केनवुड। भारतीय स्टेट Bank ने किस नाम से विदेशी मुद्रा प्राप्त करने की योजना जारी की थी? इंडिया मिलेनियम डिपॉजिट योजना। सरकार द्वारा लागू किए जाने वाली नॉन शिपर्स नॉन शिपर्स योजना का संबंध है निर्यातित माल से। भारतीय रिजर्व Bank का लेखा है, वर्ष है जुलाई जून।
भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रत्येक वर्ष सरकारी तौर पर किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? भारत सरकार के वित्त मंत्रालय द्वारा। वास्तविक प्रति व्यक्ति आय बराबर होती है वास्तविक राष्ट्रीय आय बटे कुल जनसंख्या। फिशर के विनिमय समीकरण का सही रूप है M V equal to P T. विश्व आर्थिक फोरम की ग्लोबल कॉम्पिटिटिव रिपोर्ट में किस देश का प्रथम स्थान है? संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए का। भारत में सहकारी बैंकों का गठन कितने स्तरों पर, स्तरों वाला है? तीन स्तरों वाला। बैंकों को अपने रोकड़ शेष तथा कुल परिसंपत्ति के मध्य एक निश्चित अनुपात रखना पड़ता है, इसे कहते हैं सांविधिक तरलता अनुपात एसएलआर। अगला प्रश्न है, भारत में मुद्रास्फीति मापी जाती है थोक मूल्य सूचकांक द्वारा। अगला प्रश्न, श्रेष्ठ बाजार का अर्थ है सरकारी प्रतिभूतियों का बाजार।
अगला प्रश्न है, महिला समृद्धि योजना कब आरंभ की गई? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन कब अस्तित्व में आया? एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। अगला प्रश्न है, मूल संरचनात्मक सुविधाओं में शामिल की जाती है ऊर्जा, परिवहन, संचार, बैंकिंग, वित्त एवं बीमा, विज्ञान एवं टेक्नोलॉजी, स्वास्थ्य और शिक्षा। ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारी सुविधाएँ जो हैं इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ में आती हैं। इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ में, मूल संरचनात्मक सुविधाओं में। अगला प्रश्न है, भारतीय नियोजन के चार दीर्घकालीन उद्देश्य निर्धारित किए गए हैं। कौन कौन से हैं वो? समृद्धि, पूर्ण रोजगार, आय और संपत्ति की असमानता में कमी तथा समाजवादी समाज की स्थापना। अगला प्रश्न, गरीबी हटाओ और न्याय के साथ समृद्धि के नारे कब दिए गए? 1970 के दशक के प्रारंभ में। अगला प्रश्न है, क्रमशः आत्मनिर्भरता की प्राप्ति यह उद्देश्य किस पंचवर्षीय योजना के मुख्य उद्देश्यों में से था? चौथी पंचवर्षीय योजना। अगला प्रश्न, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया था, जिसके अंतर्गत निर्धनों के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, जलापूर्ति, आवास आदि के न्यूनतम आवश्यक स्तर को उपलब्ध कराने का प्रयास किया गया? पांचवीं पंचवर्षीय योजना। अगला प्रश्न है, भारत के किस बैंक ने सर्वप्रथम विभिन्न शहरों में स्थित अपने कार्यकाल कार्यालयों को उपग्रह नेटवर्क से जोड़ा? State Bank of India.
अगला प्रश्न है, मंदड़िया बियर किसे कहते हैं? स्टॉक एक्सचेंज में वह व्यक्ति जो स्टॉक या शेयरों की कीमत, कीमतें गिरने की आशा में वस्तु को भविष्य में देने का वायदा कर बेचता है, उसे मंदड़िया कहते हैं। अगला प्रश्न, भोजन पर व्यय होता है, यह किसका नियम कहलाता है? एंजिल का नियम। अगला प्रश्न है, ऐसी मुद्रा जिसकी विनिमय दर लगातार भुगतान संतुलन घाटे के कारण गिरती रहती है और इस प्रकार की मुद्रा को कोई भी देश अपने विनिमय कोष के भाग के रूप में अपने पास रखना नहीं चाहता, कैसी मुद्रा कहलाती है? उदार मुद्रा या फिर इसे सॉफ्ट करेंसी भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, ऐसी मुद्रा जिसकी विनिमय दर के गिरने की संभावना हो या गिर रही हो तथा जिसे कोई गंभीर कोई भी स्वीकार करने से कतराता हो, क्या कहलाती है? उष्ण मुद्रा या हॉट करेंसी कहते हैं इसे। ऐसे ऋण को क्या कहते हैं जिसे कम ब्याज और लंबी अवधि जैसी आसान शर्तों पर प्राप्त किया जाता है? उदार ऋण, सॉफ्ट लोन कहते हैं इसे। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु पर लगाया गया कर जो उसकी मात्रा के आधार पर न लगाकर मूल्यानुसार लगाया जाता है, क्या कहलाता है? Ad valorem tax. Ad valorem tax. अगला प्रश्न है, स्टॉक एक्सचेंज में जो व्यक्ति शेयरों की कीमत गिरने की आशा कर सौदे कर भविष्य में देने का वायदा कर बेचते हैं, क्या कहलाते हैं उन्हें? मंदड़िया बियर कहते हैं, बियर्स। अगला प्रश्न है, स्टॉक एक्सचेंज में वह व्यक्ति जो शेयरों की कीमत बढ़ाना चाहते हैं, क्या कहलाते हैं? तेजड़िया, वुल्स। अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जिस मुद्रा की आपूर्ति मांग की अपेक्षा कम होती है, कैसी मुद्रा कहलाती है? Hard currency. अगला प्रश्न है, मेरिनो ऊन उत्पादन की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है, यह किसकी नस्ल है? भेड़ की। अगला प्रश्न है, सीडो संबंधित है लघु उद्योगों से। अगला प्रश्न है, क्राइसिल किसका संक्षिप्त रूप है? क्राइसिल का फुल फॉर्म है credit rating information services of India limited. अगला प्रश्न है, मॉडर्न फूड्स नाम के केंद्रीय सरकार के उपक्रम को किसने खरीदा है? हिंदुस्तान लीवर्स ने। उस स्थिति को क्या कहते हैं जब ऋण पर भुगतान, ऋण पर ब्याज भुगतान के लिए भी ऋण लेने की स्थिति आ जाए? ऋण जाल कहते हैं उसे। भारत के केंद्र सरकार, भारत में केंद्र सरकार की आय के स्रोतों को संविधान की किस अनुसूची में उल्लिखित किया गया है? सातवीं अनुसूची में।
भारत की संचित निधि से होने वाले व्यय और भारित व्ययों के लिए संसदीय मंजूरी किस विधेयक के माध्यम से प्राप्त की जाती है? विनियोग विधेयक। 1955 में इंपीरियल Bank का राष्ट्रीयकरण कर किस Bank की स्थापना की गई? स्टेट Bank ऑफ इंडिया की। 1955 में। 1955 में। अगला प्रश्न है, विनिर्मित वस्तुओं में सर्वाधिक आय किससे प्राप्त होती है? रत्न एवं आभूषण से। अगला प्रश्न, यदि कोई राष्ट्र मशीनरी संयंत्रों, विनिर्मित वस्तुओं एवं औद्योगिक औद्योगिकी का निर्यात कर रहा हो तो वह किस श्रेणी के राष्ट्रों में आता है? विकसित राष्ट्र में, विकसित राष्ट्रों की श्रेणी में आता है। अगला प्रश्न, उत्पादक व उपभोक्ता के हितों की सुरक्षा के लिए भारत सरकार ने किस प्रणाली को आरंभ किया? सार्वजनिक वितरण प्रणाली को। अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास Bank को किस अन्य नाम से अधिक जाना जाता है? विश्व Bank, वर्ल्ड Bank. भारत में बचत का अधिकांश भाग किस क्षेत्र से प्राप्त होता है? घरेलू क्षेत्र से। अगला प्रश्न है, भारतीय आयात की सबसे बड़ी मद क्या है? पेट्रोलियम तेल एवं लुब्रिकेंट। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का निरपेक्ष लागत लाभ सिद्धांत किसने विकसित किया था? एडम स्मिथ ने। अगला प्रश्न है, समृद्धि की अवस्थाएँ अवधारणा किससे संबंधित है? रोस्टो से। अगला प्रश्न है, जब चालू कीमतों पर वस्तुओं और सेवाओं के लिए कुल मांग इनकी आपूर्ति की तुलना में अधिक हो जाती है तो कौन सी मुद्रास्फीति प्रकट होती है? मांग प्रेरित स्फीति। रिजर्व Bank के निर्देशों के अंतर्गत संचालित निजी क्षेत्र का पहला Bank कौन सा है? यूटीआई Bank लिमिटेड उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व Bank को बैंकों को लाइसेंस प्रदान करने से लेकर उनके समापन तक के अधिकार किस विनिमय अधिनियम द्वारा प्रदान किए गए हैं? बैंकिंग विनिमय अधिनियम उन्नीस सौ उनचास द्वारा। अगला प्रश्न है, पंचवर्षीय योजनाओं को अनुमोदित करने वाली सर्वोच्च संस्था कौन सी है? राष्ट्रीय विकास परिषद। अगला प्रश्न है, पंचवर्षीय योजनाओं को अनुमोदित करने वाली सर्वोच्च संस्था कौन सी है? राष्ट्रीय विकास परिषद।
अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग का मुख्यालय कहाँ है? दिल्ली में। उत्तर प्रदेश का निर्यात प्रसंस्करण केंद्र कहाँ है? नोएडा में। भारत में गरीबी के बारे में अफवाह सिद्धांत ड्रेन थ्योरी संबंधित है बी के आर बी राव से। अगला प्रश्न, भारत की किस पंचवर्षीय योजना में तीव्र औद्योगिकीकरण का सर्वप्रथम बल दिया गया? सातवीं अनुसूची। सातवीं अनुसूची में अनुसूची सातवीं पंचवर्षीय योजना होनी चाहिए, सातवीं पंचवर्षीय योजना। अगला प्रश्न है, ग्रामीण विकास के लगभग सभी कार्यक्रमों को नवी पंचवर्षीय योजना में किस योजना में समाहित कर दिया गया? स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में। अगला प्रश्न है, चक्रीय बेरोजगारी से क्या तात्पर्य है? व्यापार चक्रों के कारण उत्पन्न हुई बेरोजगारी। अगला प्रश्न है, भारत की अर्थव्यवस्था को सबसे अच्छे ढंग से किन शब्दों में व्यक्त किया जा सकता है? मिश्रित अर्थव्यवस्था। भारत सरकार द्वारा प्लानिंग कमीशन की स्थापना किस वर्ष की गई? 1950 में। अगला है, निर्धनता के दुष्चक्र दुष्चक्र की संकल्पना किस अर्थशास्त्री के नाम के साथ जुड़ी है? रैगनर नक्स। राष्ट्रीय आय के प्रदर्शन का सबसे विश्वसनीय आधार है साधन लागत पर एनएनपी। अमेरिकी पत्रिका फॉर्च्यून ने 40 वर्ष से कम आयु के विश्व के 40 सर्वाधिक धनवान व्यक्तियों की सूची में भारत के एकमात्र किस व्यक्ति को आठवां स्थान प्रदान किया है? आदित्य बिरला समूह के कुमार मंगलम बिरला को। ये करंट का क्वेश्चन है, इसे आप लोग छोड़ दीजिएगा। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र का वर्ष 2002 के नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? डैनियल कॉनमैन। ये भी करंट का प्रश्न है। आगे देखते हैं, निजी क्षेत्र की कौन सी कंपनी बिक्री व शुद्ध लाभ दोनों की दृष्टियों से देश की सबसे बड़ी कंपनी है? Reliance industry limited. अगला प्रश्न है, भारतीय बाजारों में पीटर इंग्लैंड ब्रांड नाम से उपलब्ध है कमीजें, पैंट और शर्ट मिलती हैं पीटर इंग्लैंड से, सूट भी मिलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में औद्योगिकी औद्योगिक रुग्णता की समस्या के समाधान का उत्तरदायित्व किस संस्था को सौंपा गया है? औद्योगिक एवं वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड BIFR। अगला प्रश्न है, रिजर्व Bank द्वारा बैंकों को बेचे जाने वाले सरकारी बांडों व प्रतिभूतियों पर अदा की जाने वाली ब्याज दर को क्या कहा जाता है? रेपो दर।
रिसर्जेंट इंडिया बॉन्ड योजना तथा इंडिया मिलेनियम डिपॉजिट योजना किस बैंक ने प्रारंभ की थी? स्टेट Bank ऑफ इंडिया ने। अगला प्रश्न, निजी क्षेत्र में स्थापित किए जाने वाले Bank के प्रमोटरों का अंशदान किसी भी समय पर Bank की चुकता पूंजी का न्यूनतम कितने प्रतिशत रखा गया है? चालीस प्रतिशत। महल महालनोबिस अथवा नेहरू महालनोबिस कूटनीति पर भारत की किस पंचवर्षीय योजना का प्रारूप आधारित है? द्वितीय पंचवर्षीय योजना। अदृश्य बेरोजगार व्यक्तियों की सीमांत उत्पादकता प्रायः कैसी होती है? शून्य अथवा ऋणात्मक। अगला प्रश्न है, जब सीमांत आगम शून्य होता है तो मांग की लोच कितनी होगी? इकाई के बराबर होती है। दास कैपिटल के लेखक कौन है? कार्ल मार्क्स है। बड़ा धक्का अथवा प्रयास सिद्धांत the big push equilibrium trap किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? रोजेनस्टीन रोडान थीसिस। संतुलित वृत्त के सिद्धांत का समर्थन किया है रोजेनस्टीन रोडाल, रेगनर नक्से तथा आर्थर लुइस ने। अगला प्रश्न, भारत की दूसरी पंचवर्षीय योजना का विकास किस रणनीति पर आधारित था? महालनोबिस रणनीति पर। सातवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत सार्वजनिक क्षेत्र के किस क्षेत्र को सर्वोच्च वरीयता प्रदान की गई थी? ऊर्जा क्षेत्र को। पूंजी निर्माण के तीन चरण कौन से हैं? बचत का सृजन, बचतों का संगठन तथा वास्तविक निवेश। अगला प्रश्न है, अराबिका एवं रोबुस्टा किसकी दो प्रमुख स्पीसीज हैं? कॉफी की। अगला प्रश्न, विभिन्न राज्य के मध्य खाद्य उत्पादों के वितरण तथा अन्य देशों को खाद्य उत्पाद के निर्यात व्यापार से कौन संबंध है? नेफेड। रक्षा उद्योग क्षेत्र में निजी क्षेत्र को कितने प्रतिशत तक की भागीदारी को मान्यता प्रदान की गई है? सौ प्रतिशत। क्राइसिल का पूरा नाम क्या है? भारतीय क्रेडिट रेटिंग सूचना सेवा limited, credit rating information service of India LTD. अगला प्रश्न है, भारत में रोलिंग आयोजन की अवधारणा को किस वर्ष अपनाया गया? 1978 में। अगला प्रश्न है, वीआरएस क्या है? वीआरएस क्या है? अधिक या अवांछनीय कर्मचारियों की छंटनी के उद्देश्य से आकर्षक प्रतिपूर्ति पैकेज के साथ स्वैच्छिक सेवानिवृत्त योजना। स्कॉर्पियो नाम का बहु बहुउपयोगी वाहन किस प्रमुख ऑटोमोबाइल कंपनी ने बनाया है? महिंद्रा ने बनाया है इसे। केरल के पर्यटन विभाग का आदर्श वाक्य क्या है? ईश्वर का अपना देश, God's own country. World development report किस संस्था का एक वार्षिक प्रकाशन है? अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास Bank का, आईबीआरडी का। अगला प्रश्न है, उत्तरांचल में भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स कारखाना कहाँ स्थित है? हरिद्वार में है। देश में आवश्यक वस्तुओं का संकट रोधी भंडार बफर स्टॉक किस संस्था द्वारा बनाया जाता है? भारतीय खाद्य निगम द्वारा। अगला प्रश्न है, कुटीर ज्योति कार्यक्रम, कुटीर ज्योति कार्यक्रम का संबंध है ग्रामीण विद्युतीकरण से। विंग्स विंग्स ऑफ फ्रीडम योजना किसने लागू की थी? इंडियन एयरलाइंस ने। विश्व में दुग्ध उत्पादन में किस देश का प्रथम स्थान है? भारत का। देश में किस शहर की जनसंख्या सर्वाधिक है? बृहत मुंबई की। सीटू लागत का प्रयोग किस प्रकार के मूल्य निर्धारण में किया जाता है? न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारण में। गेहूं, चना, सरसों और मक्का में से खरीफ की फसल कौन सी है? मक्का है। अगला प्रश्न है, भारत में अनवरत योजना रोलिंग प्लान किस अवधि में अपनाई गई थी? 1978 से उन्नीस सौ तिरासी के बीच में। अगला प्रश्न है, Bank वाश प्रभाव शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? गुन्नार मिर्डल ने। द्वीप विकास प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। पॉलिटिक्स ऑफ चरखा नामक पुस्तक किसने लिखी थी? जेबी कृपलानी ने। भारत के किस राज्य में पुरुषों की तुलना में महिलाओं की जनसंख्या अधिक है? केरल राज्य में। राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन की स्थापना कब की गई थी? 1950 में। बॉक्सिंग के लिए न्यूयॉर्क स्थित अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम का क्या नाम है? Yankee stadium. रुइना स्वर्ण कप किस खेल में प्रदान किया जाता है? ब्रिज में। प्रसिद्ध वेलिंगटन ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? नौकायान से है। सभी समयों के लिए कुंग फू सम्राट किसे माना जाता है? ब्रूसली को। खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ है? रोम में, इटली में। विश्व में इंटरनेट उपभोक्ताओं की सर्वाधिक संख्या किस देश में है? यूएसए में है, अमेरिका में।
अगला प्रश्न है, द्वीप विकास प्राधिकरण आईलैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। अगला प्रश्न है, बैंक नोट प्रेस कहाँ स्थित है? देवास में। चाय के उत्पादन एवं उपभोग में विश्व में किस देश का प्रथम स्थान है? भारत। वर्तमान में कितने उद्योगों को अनिवार्य लाइसेंस की परिधि में रखा गया है? छह उद्योग। करेंसी एंड फाइनेंस पर वार्षिक रिपोर्ट का प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा। अगला प्रश्न, पानी पंचायत योजना किस राज्य से संबंधित है? उड़ीसा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र संघ के साथ किए गए oil for oil for food समझौते से प्रत्यक्ष संबद्ध है? इराक। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में। प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक कौन है? वी एस मिन्हास। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, ये संगठन है। सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है? काठमांडू में। अगला प्रश्न है, सरकार ने steel authority of India SAIL की स्थापना किस वर्ष की थी? 1974 में। अगला प्रश्न है, किस बैंक का नाम बदलकर 1 जुलाई 1955 को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रखा गया था? Imperial bank of India. गैर निष्पादन परिसंपत्तियों के मामले में वित्तीय संस्थानों में अग्रणी स्थान किसका है? भारतीय औद्योगिक विकास Bank का, आईडीबीआई का। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना कब प्रारंभ की गई थी? 1 अप्रैल 1999 को। मौद्रिक एवं साख नीति का नाम बदलकर क्या रखा गया है? रिजर्व Bank का वार्षिक नीतिगत दस्तावेज। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने तंबाकू उत्पादों के विज्ञापन एवं प्रसार पर प्रतिबंध किस तारीख से आरोपित किया है? 1 मई 2004 से। एग्जिम नीति के तहत घोषित विशेष आर्थिक क्षेत्र सेज योजना को कब से कार्यान्वित किया गया है? 1 मई 2004 से। अगला प्रश्न, भारत का सबसे बड़ा म्यूचुअल फंड संगठन कौन है? यूटीआई। बाजार के नियम के प्रस्तुतकर्ता कौन थे? जेवी से। अगला प्रश्न, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को उनके प्रवर्तक बैंकों में विलय करने की संस्तुति किसने की थी? ए एम खुसरो समिति ने। डो जोन्स क्या है? न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज का शेयर बाजार है। हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है? राष्ट्रीय आय से। सीमा शुल्क की अधिकतम दर कितनी है? 20 प्रतिशत। ट्रैक्टर पर उत्पाद शुल्क की दर क्या है? शून्य है।
अगला प्रश्न, पंचधारा योजना भारत के किस राज्य से संबंधित है? मध्य प्रदेश से। मूडीज क्या है? अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसी है। हायर एंड फायर नीति का संबंध किससे है? मुआवजा देकर कर्मचारियों की छंटनी से। सप्तऋषि समिति का संबंध है स्वदेशी चाय उद्योग को सुदृढ़ बनाने हेतु सुझाव देना। शंघाई सहयोग संगठन में कितने राष्ट्र सदस्य हैं? छः। डो जोन्स किस स्टॉक एक्सचेंज का शेयर सूचकांक है? न्यूयॉर्क। विश्व व्यापार संगठन की सदस्य संख्या कितनी है? एक सौ सत्तावन। भारत में अनवरत योजना किस अवधि के लिए बनाई गई थी? 1978 से उन्नीस सौ तिरासी। भारत का सबसे बड़ा व्यावसायिक बैंक कौन सा है? State Bank of India. देश में सीमा शुल्क की अधिकतम दर क्या है? बीस प्रतिशत। भारत में किस प्रकार के रासायनिक उर्वरकों की खपत सर्वाधिक है? नाइट्रोजनी। भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान है? तृतीयक क्षेत्र का। अगला प्रश्न है, हिंदू विकास दर की अवधारणा किस पद्धति अर्थशास्त्री ने दी थी? किस प्रसिद्ध अर्थशास्त्री ने दी थी? राजकृष्ण ने। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम किन्हें ऋण प्रदान करता है? विकासशील राष्ट्रों में निजी उद्योगों को। अगला प्रश्न, सरकारी एजेंसी या निजी संस्था द्वारा किसी विशेष आर्थिक गतिविधि को बढ़ावा देने के लिए दिया गया कोष कहलाता है अर्थ सहाय। अगला प्रश्न, किस कर को किस कर को मुद्रास्फीति बढ़ाने वाला माना गया है और इसका बोझ निर्धन वर्ग पर पड़ता है? अप्रत्यक्ष कर, ये निर्धन है। अगला प्रश्न, सूती वस्त्र उद्योग के क्षेत्र में भारत का बोस्टन किस नगर को कहा जाता है? अहमदाबाद को। शेयर घोटाले से संबंधित विभिन्न पहलुओं की जांच हेतु कौन सी समिति गठित की गई थी? जानकी रमन समिति। एक रुपए के नोट पर व सिक्कों को छोड़कर अन्य सभी करेंसी नोटों का निर्गमन रिजर्व Bank करता है। इन नोटों पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? गवर्नर के, रिजर्व Bank के गवर्नर के। अगला प्रश्न है, सन 1921 में Bank of Bengal, Bank of Bombay व Bank ऑफ मद्रास तीनों को मिलाकर इंपीरियल। अगला प्रश्न है, मनी लॉन्ड्रिंग बिल का उद्देश्य है अवैध रूप से प्राप्त किए गए धन की आवाजाही पर निगरानी रखना। देश के 150 जिलों के प्र, में प्रारंभ किए गए काम के बदले अनाज योजना में सर्वाधिक लाभान्वित होने वाला राज्य है कौन? उड़ीसा। तो उम्मीद है आप सबको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद मित्रों।